Hello friends, welcome back to my channel दोस्तों, तक अब आपके साथ ऐसे हुआ है कि आपको किसी से बात करनी है पर बात करने से पहले ही आप सोच रहे हैं यह रूट तो नहीं लगेगा, यह अच्छा तो लगेगा, ऐसे तो लगेगा, बहुत सारी बात हैं I know, but don't worry, I got you cover क्योंकि आज के वीडियो में सीखने वाले हैं, इंग्लिश के 50 polite sentences, with Hindi meaning अगर आप यह sentences आपके daily conversation में use करोगे, तो आप फटेक से किसी को भी इंप्रेस कर सकते हैं चलिए जानते हैं तो चलिए शुरू करते हैं Could you please pass the sword? क्या आप नमक pass कर सकते हैं? Would you mind if I open the window? क्या आपको बुरा लगेगा अगर मैं खिड की खोल दूँ? I'm afraid I can't agree with you on that मुझे डर है कि मैं आपसे इस पर सहमत नहीं हो सकता Thank you for your understanding आपके समझ के लिए धन्यवाद I would appreciate it if you could help me with this मुझे खुशी होगी अगर आप इसमें मेरी मदद कर सके I apologize for the inconvenience और सुविधा के ले मैं क्षमा चाहता हू Please let me know if you need any further assistance कुपया मुझे बताई यदि आपको किसी और सहायता की आवश्यक्ता हू Could you explain that to me once more? क्या आप मुझे यह एक बार फिर से समझा सकते है? Would it be possible to reschedule of a meeting? क्या हमारी बैटो को पुनत निर्धारित करना संभव होगा? I hope you don't mind my asking But could you clarify this point? मुझे आशा है कि आपको बुरा नहीं लगेगा लेकिन क्या आप इस पॉइंट को स्पष्ट कर सकते है? I would be grateful if you could share your thoughts on this मुझे खुशिब होगी अगर आप इस पर अपने विचार साजा करें Could you please hold on for a moment? क्या आप पुरुपय एक्षन के लिए रुख सकते है? I am sorry to interrupt but could I add something here? माफ किजे मैं बीच में रोक रहा हूँ लेकिन क्या मैं यहां कुछ जोड सकता हूँ? Would you be so kind as to send me the details? क्या आप क्रुपया मुझे विवरान भेज सकते है? Take a moment of your time क्या मैं आपका कुछ समय ले सकता हूँ? It's very considerate of you to think of that यह बहुत हैं विचारशिल है कि आपने इसके बारे में सोचा I hope this isn't too much trouble मुझे आशा है कि यह ज़्यादा परेशानी नहीं है I would love to hear your feedback on this मुझे इस पर आपका feedback सुनना अच्छा लगेगा I truly appreciate your assistant with this matter मैं वास्तों में इस मामले में आपकी सहायता की सराहना करता हूँ Could we possibly discuss this further at your convenience? क्या हम इसे आपकी सुविदा के अनुसार और आगे चर्चा कर सकते हैं? Would you be able to provide me with more information? क्या आप मुझे और जानकारी प्रदान कर सकते हैं? I'm really sorry but I can't make it to the meeting मुझे वास्तों में खेद हैं लेकिन मैं बैठक में नहीं आ सकता I look forward to your response मुझे आपके उत्तर का इंतजार रहेगा I'm writing to inquire about the status of my application मैं अपने आवेदन की स्थिती के बारे में फूश्टाश करने के लिए लिए लिख रहा हूँ Please feel free to contact me if you have any questions अगर आपके पास कोई सवाल है तो कृपिया मुझे संपर्ट करें Could I possibly get a copy of that report? क्या मुझे उस रिपोर्ट की एक प्रति मिल सकती है? I'm sorry for a misunderstanding किसी भी गलत चायमे के लिए मुझे खेद है Would you kindly forward this email to the concerned department? क्या आप कृपिया इस email को संबन्तित विबाग को भेज सकते है? Thank you for your patience and cooperation आपके धेरियो और सहीव के लिए धन्यवाद It would be great if we could discuss this in person ये बहुत अच्छा होगा अगर हम इसे व्यक्तियोद रूप से चर्चा कर सके Please accept my apologies for the delay Could you let me know your availability for meeting? क्या आप मुझे बैठक के लिए अपने उपलपलता बता सकते है? I am grateful for your prompt response आपके त्वरेत उत्तर के लिए मैं आभारी हूँ Would you please clarify what you mean by that? क्या आप स्पष्ट कर सकते है? क्या आपका मतलब क्या है? I hope I am not disturbing you मुझे आशा है कि मैं आपको परिशान नहीं करता हूँ I would like to request your assistant with this project मैं इस परियोजना में आपकी सहयदा का अनुरोद करना चाहूँगा I appreciate your understanding in this matter इस मामले में मैं आपकी समझ की सराना करता हूँ Could you provide me with an update on this? क्या आप मुझे इस पर एक अपडेट प्रदान कर सकते है? Please let me know if this is convenient for you रुपया मुझे बता है कि या आपके लिए सुविदा जनक है Thank you for bringing this to my attention इस पर मेरा ध्यान आकर्शित करने के लिए धन्यवाद Would you be available for a quick call? क्या वेक त्वारित कॉल के लिए उपलब्द हूँगे? I appreciate your time and effort आपके समय और प्रयासकी में सराना करता हूँ Please feel free to correct me if I am wrong अगर मैं गलत हूँ तो कुपया मुझे सही करे I hope you have a wonderful day ahead मुझे आशा है कि आपका देन शानदार हो Thank you for your kind words आपके दयालू शब्दों के लिए धन्यवाद I would be delighted to join you मुझे आपके साथ शामिल होने भी खुशी होगी Could you please provide more details about the event? क्या आपक्रपया कारिक्रम के बार में और जांकरी प्रदान कर सकते हैं? I am honored by your invitation आपके निमंत्रन से में सम्माने थू It's always a pleasure to work with you आपके साथ काम करना हमेशा सुखत होता है Thank you for your valuable input आपके मुलिवान सुजावत लिए धन्यवाद I hope आपको ये वीडियो अच्छे लगे होगी और आज से आपी ही polite sentences आपके करना सेशन में जरूर यूज करोगे इस तरह के आपर वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक कीज़े शेयर कीज़े, सब्सक्राइब कीज़े तब तक के लिए बाए बाए